कहानी वेद पुराणों की मनुरंजक कहानिया, जीवन को राह दिखलाने वाली कहानिया धार में सांस्ट्रितिक, सामाजिक और राजन्यतिक हर पक्ष को छूती हैं कहानिया तो इनी कहानियों को मैं सुनाने आ रही हूँ यानि आजे गीता सुमन, शो कथा लोग में हर मंगलवार, शाम साथ से आठ और हर बुदवार, दो पहद, दो से तीन तो सुनना मत भूलिएगा, सिर्फ और सिर्फ रेडियों उडान पर दो अंधों की कथा सुनो, इस पर इनका घ्यान साथ वर इस दीन की रेडियों पर इस दो एंधों की कथा सुनो इस पर इनका घ्यान साथ जो कि प्षिल्स निती अवारग्य वे उन्म झाल पिंग भारग्यों अवारग्या ये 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 ह्ये राग्यार प्रिज्ट प्रेंफ रहारग्याँ नमस्कार दोस्तों रेडी उडान पर आप सभी का स्वागत करती हूँ मैं हूँ आपके साथ आज जे गीता सुमन हर मंगलवार शाम को साथ बजे समय होता है शो कथा लोग का जिसमें हम आपको सुनाते हैं कहानिया तो हमेशा की तरह आज फिर हम आपके लिए एक प्यारी भी कहानी लेकर आए हैं आएए दोस्तों प्रस्तुत है आज की कहानी मेलकेमसन के सालाना इम्तिहानात होने में चंदी रोज बाकी रह गये थे उसने सोचा कोई ऐसी चका तलाश करनी चाहिए जहां वो सुकून से मताला कर सके वो अपने दोस्तों से दूर भागना चाहता था उसने रेलवे टाइम टेबल उठाया और आंग बन करके एक जगा उंगली रख दी उसकी उंगली बैन चर्च नामी एक दूर उफतादा गाउं पर पड़ी नौजवान ताले बेलम महां कभी पहले नहीं गया था उसने जल्द जल्द अपनी जुरूरत के चंद कपड़े और मताले की किताबे एक सूटकेस में रखी अपनी मां से इजाज़त ली और स्टेशन पर पहुंच कर बैन चर्च जाने वाली गाड़ी में सवार हो गया तीन गहंटे के सफर के बाद वो बैन चर्च के चोटे से स्टेशन पर उत्रा बैन चर्च दरसल एक मुक्तस सा मारकिट टाउन था जहां महीने में सिर्फ एक हफ़ते बाजार लगता था और इड़किट के देहाती अपनी जरूरत की अशिया खरीदने के लिए आते थे साथ दिन खूब रौनक रहती और फिर तैस दिन के लिए मुकमल सनाटा मेलकिमसन स्टेशन से निकल कर एक चोटी से सराई में पहुंचा और रात भर के लिए एक कमरा कराई पे लेकर टहर गया दूसरे रोज वो इस रादे से बैंट चर्च में घूमने के लिए निकला कि किसी अलहदा और पुर्सकून मकाम पर कोई क्वार्टर नुमा कमरा मिल जाए जहां वो रात दिन अम्तिहानात की तैयारी कर सके सराई से खासी दूर उसे एक ऐसी जगा मिल ही गई जिसकी तलाश में वो लंदन से सफर करके यहां तक आया था ये एक कदीम तरस का बना हुआ नहायत पुराना लेकिन बेहद मजबूत मकान था जिसके दर्वाजे भारी और खिर्कियां बलंद थी मकान हरचन छोटा था लेकिन खासा उंचा था जैसे पुराने जमाने में मकाना बनाय जाते थे इसके चारों तरफ पुखता इंटों की बनी हुई एक उंची चार दिवारी थी इम्तिदाद जमाना के बायस कहीं कहीं बेरूनी प्लास्टर उखड गया था और सेया इंटे बाहर जहांक रही थी ऐसा मालूम होता था कि ये गलानुमा मकान रहाइश की बज़ाए किसी और मकस्त के लिए तामीर किया गया था इसके चारों तरफ दूर दूर तक दूसरा कोई मकान नहीं था और हर तरफ एक भयानक सरनाटा तारी था मुम्किन है आम हालात में इस पुरहवत मकान और वहशत अंगे सरनाटे को देकर मलकमसन घबरा जाता लेकिन वो तो इस वक्त खुश था कि उस अपनी पसंद की जगा मिल गई है बिल्कुल खामोश दुनिया से हटके और पुरसकून वो दिली दिल में कहने लगा क्या ही अच्छा हो कि इस मकान का एक कमरा आर्जी तोर पर मिल जाए मालूम करना चाहिए किसकी मिलकियत है वैसे तो वो खाली नजर आता है बैन चर्च के डाख खाने से मलकमसन को उस एजिन का नाम और पता मिला जो इस कदी मकान को मालिकान की तरफ से कराय पर देने ये ना देने का मजास था मिस्टर क्रानफॉर्ट एक उम्र रसीदा और शरीफ खसलत आदमी था नाजवान तालेब इल्म ने जब उसे अपनी आमद का मकसद बताया तो एक लम्हे के लिए बुढ़े क्रानफॉर्ट के चहरे पर हैरत और खौफ की मिली जली शिकने नमुदार ही लेकिन फॉरेन ये उसने खंदा पेशानी से मलकमसन को बैठने के लिए कुरसी पेश की और बोला मुझे बेहत खुशी होगी अगर आप इस मकान में चंद रोज क्याम करें मगर मैं आपसे कुछ पोशीदा रखना नहीं चाहता मालकान मकान की जानब से मुझे इजासत है कि एक साल के लिए हर उस शख्स को यह मकान बगार कराया दे दूँ जो इसमें क्याम करने का खौहिश मन्द हो मालकान चाहते हैं कि यह मकान आबाद दिखाई दे क्यूंकि अरसा दरास खाली होने के बाइस इसके बारे में तरह तरह की अजीब और वहशत अंगेज दास्ताने मश्यूर हो गई है और इन कहानियों को जुटलाने का वाहिद जरीया यही है कि आप जैसा तालेब इल्म जो पुर्सकून और खामोश यगा पर मताला करना चाहता है उसे आबाद करते मेल कमसन ने एजिन्ट से द्रियाफ्ट करना गताई घर जरूरी ख्याल किया कि मकान के बारे में वो अज्जीब और वहशत अंगेज कहानिया किया है उसे तो सिर्फ फिकर थी मकान का एक कमरा कराया पर लेने की लहाज़ उसने कहा जन्याबाब की बड़ी नवासिश है मैं तो यह समझता था कि मकान बमुश्किर ही मिल सकेगा बहराल मैंसे मुफ्ट लेना नहीं चाहता ये लीजिए तीन मागा कराया हाज़र मुझे सिर्फ एक कमरा दर्कार होगा लहाज़ प्लीज मुझे इस रकम की रसीद और जो कमरा अब देना पसंद करें इसकी चावी नायद फरमा दीजे एजिएंट ने अपनी अंदरूनी मुसरत चुपाते हुए फॉरन रकम वसूल करके ने सिर्फ रसीद और चावी थी बलके महरबानी से एक बूरी वारत का पता भी बताया जो मिलकेमसन की जुरूरियात का ख्याल रखेगी और चोटा मोटा काम काज कर दिया करेगी चावी जेब में रहकर मिलकेमसन वापस सराइग गया सराइगी मालिका खुश मजजज अमरसी दा उरत थी मेलकमसन ने से बताया कि करीब ही उसे खाली मकान करायपर मिल गया है और वो आज इसमें मुंतकल हो जाएगा जब नाजवान ताले बिल्म ने उस मकान का नक्षा बुढ़िया को बताया तो उसके रौशन चेहरे पर एकदम खौफ की गहरी पर चाहिया आ गई चनल में बाद वो बोली ख़दा की पना क्या तुम जजज के मकान का रिकर कर रहे हो नाजवान ने हां में जवाब दिया और उसे कहा कि ये तो मालूम ने कि उस मकान को क्या कहते है जजज का है या किस का है ये जरूर मालूम है कि वो मकान पुराने जमाने का बना हुआ है और काफिर से से खाली पड़ा है लेकिन अमा ये तो बताओ आखिर इस मकान का नाम सुनते ही तुम डर क्यों गई क्या ये आसेफ जदा है अरे बेटा क्या बताओ खुद मुझे भी सही हालात का इल्म नहीं मैं दरसल यहां की रहने वाली नहीं हूँ ना अलबता यहां के कदीम बाशिंदों से सुना है ये मकान एक बेहद बेरहम संग्दिल जच का है वो डेर सौ साल कबल इसमें रहता था और जिस मुझरिम को वो फांशी की सजा सुना था उसे अपने ही मकान में फांशी दिल्वाता मैं इस से जदर कुछ नहीं जानती मैंने कई मरतबा मकामी लोगों से इसके मटालिक पूछने की कोशिश की लेकिन कोई नहीं बताता हर शक्त सबान खोलते हुए डरता है मगर ये बात हर एक को मालूम है कि जदर के मकान में कुछ न कुछ जरूर है आज तक उन लाशों का भी पता नहीं के वो कहा है खुदा रहम करे अगर कोई मुझे बैंक आफ इंगलेंड की सारी दॉलर भी दे दे ना तब भी मैं एक रात उस मकान में ठेहने को तयार नहीं बेटा मैं नहीं जाती तुम अस मकान में अकेले रहा हूँ खुदा मालूम तुमें कोई हाथसा पेशा है तो हम मा मैं इन सुनी सुनाई दास्तानों पर यकीन नहीं रखता मैं तुम वहां सर्फ पढ़ने जा रहा हूँ तुम यकीन रखो मुझे कोई भूत कौफ सदा नहीं करता अब तुम ऐसा करो मुझे वो जुरूरी सामान करवाई पर दिलवा दो जो मैं असने कमरे में ले जाओ उसकी ये लिस्ट है ये पलंग बिस्तर वगारा मैं थोड़ी दर की लिए बाहर जा रहा हूँ तुम सामान तयार करवा दे न यहां से मिलकिमसन उस औरत को ढूने निकला जिसका पता मिस्टर क्रानफॉर्ड ने दिया था मिस्स डैमस्टर सत्तर पच्छच्छतर बरस की बुर्या थी उसे साथ लेकर मिलकिमसन जब जजज हाउस पहुंच आ तो उसने सराई की मालिका को कई आदमें समेट अपना मुंतजर पाया ताला खोलकर मिलकिमसन जब पहली मरतब में गया तो अंदर पहली हुई खामोशी उसे बहुत मुसरत आमीज महसूस हुई घूम फिरकर उसने एक एक कमरे का जायजा लिया आखरकार उसने खाने के कमरे में उपना बिस्तर सजाने का फैसला किया ये कमरा खासा वसी और इस तार उसमें मिलकिमसन की तमाम चीज़ें आसानी समा सकती थी सामान रकफाकर सराई की मालिका जब जाने लगी तो उसने मेलकिमसन को नसीहत की कि अगर वो अब भी अपना इरादा तब्दील कर दे तो उसे बेहत खुशी होगी मैंकर उसने जवाद दिया अब तो मैं दो चार भूतों कोई देखकर यहां से जाऊंगा जब वो अपने आदमियों को लेकर चली गई तो मेलकिमसन मिस्स डैमस्टर से मुखातिब हुआ मिस्स डैमस्टर यह तुम भी भूतों से खाइफ हो उस बोड़िया ने पनी गोल गोल आंके गुमाई सीने पर सलीब का निशान बनाया और बोली बेटा मेरी इतनी उमर ओने को आई है मैंने आज तक कोई भूत नहीं देखा मुम्किन भूतों का कोई वजूद हो मगव और नहीं लोगों को डिराते हैं जो वेमी किसम के होते हैं रात के वक्त हमें हर शे भूत दिखाई देती अब इस कमरे को देखो सैकड़ो बरस पुरान है क्या याचूओं के बिल नहीं होंगे जब वो रात को दर दर फिरेंगे तो तरह तरह की आवाजे नहीं आएंगी और ऐसे नहीं लगे का जैसे कोई बदरू कमरे में आ गई बाद अकाद किसी दर्वाजे की डीली चिटखनी तेज हवा से खुल जाए हम चौंक उटते हैं चुर्चुर करते दर्वाजे हमें खौफ सदा करते हैं जब खिर्की के तूटे शीशों में से हवा गज़रती है तो अजीब डरावनी आवाज पैदा होती है यह सब बात आदी राथ ही को हुआ करती है मैंने कोई आमियत में देती हम खुब तब तब तो मैं तुम बहुत दिलेर हो अच्छा मैं ज़रा बाहर टहलने जाता हूँ तुम इतनी देर में ज़रा एक कमरा साफ करतो और हाँ अगर तुम इसी मकान का को हिस्सा अपने लिए पसंद करके यही ठहरो तो मुझे कोई अतराज नहीं खाना मेरे साथ ही खा ले ना नहीं नहीं मैं ऐसा नहीं कर सकती मैं अपने घर से बाहर रहने की याद दी नहीं और गयर जगा तो मुझे नीन नी नहीं आती मैं हर रोज यह आकर देख भाग कर जाया करूंगी अच्छा ठीक है जैसे तुम्हारी मर्जी बेंचर्ट के छोटे से बाजार में घूम फिरकर जब वो वापस आया तो रात की तारीकी ने जजज हाउस को पूरी तरह धाम लिया था उसने दूरी से देखा कि कमरे में रोशनी हो रही है जब वो कमरे में दाखल हुआ तो उसकी तबियत खुश हो गई कमरे का फ़श साफ सुत्रा था और पुराने आतिशदान में आपके शोले भी भड़क रहे थे लंबी मेज के एक कोने में मिटी के तेल का एक लैम्प था और खाना चुना हुआ था बुडिया खुदाजाने कब की जा चुकी थी नौजवान ने एक मिनान से लजीज खाना खाया और फिर ट्रे उठाकर कमरे में रखी हुई दूसरी मेज पर रखती ये शाह बलूत की लकडी की बनी हुई एक बहुत पुरानी मेज थी जो पहले ही से इस कमरे के वस्त में रखी हुई थी इसके बाद नौजवान ने मुताले के सब किताबे निकाली आतिश दान में छोटी छोटी लकड़ियां डाली लैम्प की बत्ती उंची की और कुर्सी पर बैठकर नहायत इन हिमाग से मुताले में मसरूफ हो गया आदे रात के वक्त उसे चाई के जरूरत महसूस हुई उसने किताब हाथ से रखी और थरमस में से चाई कप में उंडेल कर चस्किया लेने लगा और अब पहली मरतबा उसे एहसास हुआ कि कमरे में एक अजीब सा मधहम शोर है शायद ये चूहे हैं जो अपने बिलों से बाहर निकल कर इधर उधर फिर रहे हैं तो उसे ख्याल आया कि से पहले उसने चूहों के दोड़ने की वास क्यों न सुनी यकीना उनकी सरगर्मिया काफी देर से जारी होंगी आहस्ता आहस्ता ये आवाजे तेज होती गए शायद चूहे अजनबी महमान से पहले खौफ सता थे मगर जब उन्होंने देखा कि वो कोई हरकत नहीं करता तो वो दलेर हो गए कमरे के फर्श पर दिवारों के कोनों और सुराखों में से बेश शमार चूहे सर निकाल निकाल कर मिलकमसन को तक रहे थे उनके पंजों की आवाजे उसके कान में आ रही थी जब वो दिवार को खुरचते या किसी शे को दामतों से कुतरने की कोशिश करते तो अजीब आवाज कमरे में गूंच थी एन इसी वक्त मेलकिमसन को मिसस डामस्टर की बाद शाद आई क्या यहाँ चुहें न होंगे जब वो रात को इदर उदर फिरेंगे तो तरह तरह क्या आवाजें पैदा न होंगी जैसे कोई बदरू कमरे में आ गई वो यह सोचकर मस्कुराया गरम गरम चाय ने उसके आसाप को पूरी तरह चुस्त कर दिया उसने सोचा जब इस कमरे का मौाइना करके देखें कि चुहे कर के रहे हैं उसने लेंप हाथ में लिया और वसी और इस कमरे को गूम फिर कर देखने लगा अब पहली बार उसने देखा कि इस कदर पुराना होने के बावजूद कमरे किस कदर खुबसूरत और मजबूत है उसके कई दर्वाजे और खिड़किया थी जिन पर लकड़ी के बेहत खुबसूरत बेल बूटे बने थे गर्दिश लेलो नहार के बाएस उनका रंग सया पढ़ गया था लेकिन मजबूती का आलम वही था कमरे की चछट गयर मामूली दोर पर काफी बलंद थी और लेम्प की पूरी रोशनी वहां तक नहीं पहुँच रही थी इसलिए वो ये नहीं देख पाया के चछट किस तरह की है वो सोचने लगा कि इस कदर मजबूत और खुबसूरत मकान से मालिकान ने किस कदर गफलत बढ़ती है कमरे की दिवारों पर कई बड़ी बड़ी तस्वीरे लगी थी उनकी जर्ड जर्ड आंके खूब चमकती थी मगर रोशनी पढ़ते ही वो छीज़ी करते हैं नजर से ओजल हो जाते कमरे में घूमता हुआ जब वो आतिशदान के करीब आया तो एक चीज़ पर नजर पढ़ते ही वो ठठठक कर रुप किया दाएं जानिब स्याह रंग का एक मोटा सा रसा लटक रहा था जो बलंद होता हुआ तारीक छट तक चला गया अब उसे याद आया कि ये वो ही रसा है जो खत्रे की घंटियों को बजाने के लिए इस्तमाल होता था और जिसका जिकर मिसस डैमस्टर ने किया था वो चन्द लम्हें तक रसे को देखता रहा फिर इसकी निगा एक और चीज़ पर पड़ी वो हैरान था कि इस चीज़ को उसने पहले क्यों नहीं देखा ये एक उंची पुष्ट की शाह बलूत की बनी हुई शानदार कुरसी थी जिस पर तरह तरह के नक्षो निगार बने हुए थे वो तारीफी नज़रों से उसे देखता रहा फिर उसे अपनी चाह का ख्याल आया वो वापस अपनी कुरसी पर गिया और चाह पीने लगा चाह पीकर उसने किताब हाथ मेली चंदी लमहों में वो दुनिया माफह से बेखबर जिमेट्रिक के मुश्किल मसले हल करने में मसरूफ था दाफ़तन उसने निगार उठा कर अपने सामने देखा जो मसला वो हल कर रहा था वो भी नातमाम था लेकिन उसे यू महसूस हुआ जैसे रात खतम हो गई और थोड़ी ही देर में सुवेदे सहे नमुदार होने वाला है चुहों की पुरसरार आवाजें ये कख थम गई थी जैसे जैसे किसी ने उनको रोग दिया हो दरहकीकच यही वो बात थी जिसने मिलकिमसन की तवज़ अपनी तरफ मबजूल की आतिश्टान में आखी तेजी अब धीमी बढ़ गई थी और सिर्फ एक सुर्ख शोला सा उठ रहा था और फिर उसके बदन में जैसे सुया सी चुबने लगी उसी स्यारंगी लंबी पुष्ट की शाह बलूत की कुर्सी पर एक बहुत बड़ा चुहा बैठा खश्म की नजरों से मिलकिमसन को घूर रहा था उसकी सुर्ख सुर्ख आंकें अंगारे की मानन दहक रही थी मिलकिमसन ने इस किसम का इशारा किया कि चुहा डर कर भागे मगर वो वो तो जरा भी ने डरा तब उसने पास रखी हुए एक किताब उठा कर इस तरह मलन की जैसे चुहे पर फेंगने का इरादा हो चुहा फिर भी टस से मसना हुआ और इसी तरह उसको गुसे से घूरता रहा एक पर उसने अपने लंबे-लंबे सुफेद चमकीले दाम भी निकाले नौजवान ने हैरत औ खौफ के मिले जुले तासुरात के साथ लपत कर आतिशतान को रेदने वाली लोहे की सलाख उठाई और उसे मानने के लिए उठा मगर इससे पेशतर कि वो चुहे पर वार करता चुहा कुरसी से फर्श पेप कुदा और आनन फानन खत्रे की घंटियों के रसे पर चड़कर छट की तारीकी में गाइब हो गया एन इसी लम्हें कमरी में दूसरे चुहों के भागने दौरने और चींची करने की आवाजें दुबारा शुरू हो गए मेलकिमसन का जहन राद भर जागने मुताले के बाइस अब बिलकुल माउफ हो चुका था जूहीं दूर से किसी मुर्ख की कामती हुई आवाज उसके कान में आई उसने किताब मेस पर फेंगी और बिस्तर पर लेटकर गहरी नीन सो गया दिन चड़े तक वो बेखबर सोया रहा हता कि मिसस डैमस्टर ने आकर दर्वाजे पर काफी देर तक दस्तक दी तब वो उठा उसे इतना सारा जिसम तूटता हुआ महसूस किया लेकिन चाय की एक प्याली पीते ही उसकी तबियत बहाल हो गई इसी असना में मिसस डैमस्टर ने नाश्टा तयार करके मेज पे लगाया और कमरा साफ करके रुफसत हो गई मैलकमस्टर नाश्टा किया फिर किताब लेकर बाहे निकल गया दोपहर तक टहल टहल कर पढ़ता रहा फिर भूग लगी तो बाजार गया खाना खाया और वापसी पर चन्द मिन के लिए सराय की मालका मिसस विथाम के पास रुका उन्हें जूहियों से आते देखा फौरन बाहर आयर बूली मैं सच कह रही हूँ तुम्हारा चेहरा पीला पढ़ रहा है रात भर काम में मसरूफ रहना सहत के लिए मुफीद नहीं और फिर ऐसे मकान में थोड़ी देर हुई मिसस डैंसर ने बताया है तुम दिन चड़हे तक बेखाबर सोते रहे आई ये तो बता तुम रात खैरियत से गुजारते रहे ना बिलकु खैरियत से मुझे तो महाँ कोई बतरू दिखाई नहीं दी सवाएच चूहों के मसे नोना बड़ा तंग किया सारे कमरे में दोड़ते फिरे और फिर वो बड़ा सा चूहा जो आतिशदान के अपास रख्यों की पुरानी कुर्सी पे बैठके मुझे घूरता रहा इतना बड़ा कवी चूहा तो मैंने आज तक नहीं देखा मैंने तुस्से भगाने भी कोशिश की अगर वो ढरा ही नी फिर मुझे लोहे की सलाख हाथ में लेनी पड़ी तब वो भागा अलारम की घंटियों के रसे पे चड़के चट में गाइब हो गया जब वो ये तमाम बात सुना रहा था तो मिसस विथाम के चेहरे पर एक रंगा आता और एक जाता था क्या कहते हो तुमने इतना बड़ा वाला चूहा देखा जो कुरसी पे बैठा तुम्हे घूर रहा था तुमने वो देख लिया तौबा अच्छा चाब मैं चलता हूँ कल आउंगा जब वो मकान में दाखल होकर अपने कमरे में गया तो चूहों की भागदोर और चींची करने की आवाजे जारी थी उसने सोचा आज सरे शाम हीन मनुसों ने परेशान करना शूरू कर दिया रात का खाना हजब मामूल मेज पर रखा था उसने इत्मेनान से खाना खाया और फिर कौपियां किताबे लेकर बैट किया उसे एसास हुआ कि चूहे गहर मामूली तौर पर उच्छल कूद रहे हैं कभी वो खिड़कियों के परदे नोचते कभी लकडी का फरश खुरचते फिर जोड़ जोड़ से चीखते और भागते लैम की मदम रोशनी में वो उनको हरकत करते देख रहा था रात का अब्तदाई हिसा गुजरा रात गहरी होनी शुरू ही किदाफ़तन कमरे में मौत किसी खामोशी चागी उसने चौंक कर सर उठाया ऐसा मालूम हुआ जैसे जो चूहा जहां था वहीं बेहस्व हरकत हो गया है उनके भागने फर्ष पर पंजे रगड़ने और लकड़ी कुतरने की पुर्शोर आवाजें यक लख गायब हो गई थी तब मिलकिंसन को याद आया कि पिछली रात भी ऐसी ही खामोशी अचानक हुई थी गयर एरादी तोर पर उसकी निगाहें लंबी पुष्की कुर्सी की तरफ उड़ गी और फिर जैसे दहशत की एक सर्द लहर उसके जिसम में दोड़ने लगी आतिशतान के करीब रखी हुई उस कुर्सी की निशस्ट पर शहाना अंदाज में वही जबर दस्त मूटा ताजा चुहा उसे आतिशी नजरों से घूर रहा था जूही मेलकमसन की निगाहें उस चुहे की आंखों से चार हुई उससे यू महसूस हुआ जैसे उसके कुट एरादी सल्ब हो रही है मुस्तरब होकर उसने एक वजनी किताब उठाई और चुहे की तरफ फेंगी चुहा यारी से एक तरफ हट गर किताब कुर्सी के पुष से टकरा कर लकड़ी के फर्श पर जा पड़ी लड़के ने लपक कर फिर लोहे की सलाख उठाई और चुहे पर हमला किया मगर फौरण ही वो चुहा दांत निकालता हुआ खुराया फर्श पर कुदा और आनन फानन अलार्म घंटियों के मोटे रसे पर चड़कर च्छत के जाने किसे सुराख में गायब हो गया लेम की मध्धम सबस रोशनी उंची च्छत की आखरी हद तक ना पहांचने के बाइस वहां गहरी तारीक की थी इसलिम वो देख ही ना सका के बड़ा चुहा च्छत के किस हसे में चुपा है उसने आतिशतान में ताजा लकणियां डाली शोले तेजी से भड़कने लगे उसने धरमस में से चाय की पैली निकाल कर पी चाय खतम करने के बाद वो उसी बड़ी सिया रंगी कुरसी पर बैटकर सिगरेट के कश लेते हुए सोचने लगा किस मन्हूस चुए का सुराग लगाना चाहिए आखर ये च्छत में जाकर गाइब की तर होता है उसने तैय यही किया कि कल जरूर चुए दान मंगवा कर इसका कस्टा पाक करने की कोशिश करेगा दाफ़तन उचे कुछ याद आया अपना सूट केस खोल कर उसने एक और लैम्प निकाला उससे रोशन करके मेज पर इस तरह रखा कि आतिशतान के दाएं जाने का तारीक गोशा रोशनी में आगिया उसके बाद उसने पनी तमाम किताबें उपर तले अपने हाथ की जद में रखी ताके मौका मिलते ही चुहे पर ठेंक सके आखिर में उसने अलार्म घंटियों का लटकता हुआ मोटा रसा पकड़ा और उसका सिरा मेज पर रखकर उसके उपर लैम्प रख दिया उस मोटे रसे को छूते हुए उसे जुर-जुरी महसूस हुई जैसे इसने किसी नाबाक चीज़ को छू लिया हूँ उसने रसे को जुक कर गौर से देखा काफी पुराना लेकिन बेहद मजबूत रसा था मेलकमसर ने दिल में कहा इस रसे से तो अच्छे खासे कवी हैकल आदमी को फांसी दी जा सकती है ये तैयारियां करने के बाद उसने इतमिनान का सांस लिया अब चुआ आएगा तो रसे पर चड़कर छट में गायब नहीं हो सकाएगा आओ मेरे दोस तब मैं तुम्हारे इस तकबाल के लिए बिलकुल तयार हूँ उसने जेले लब कहा और चारों तरफ देखा चुहों के सरगर्मिया वापस शुरू हो चुकी थी हर तरफ चींची पींपीं की आवाजे आ रही थी दाफ़तन कमरे में फिर वोही पुरसरार दिल दहला देने वाली खामोशी चागई मेलकिमसन के सरी औलहिस आसाब अबस भयानक खामोशी को फॉरण भाम लेते थे उसने चौंक के गर्दन उठाई क्या देखा कि मेज पर रखा हुआ लैंप आहिस्ता आहिस्ता हिल रहा है उसकी निगा लैंप पर से होती वी रसे पर पड़ी वही मनहूस बड़ा चूहा रसे पर पिसलता हुआ नीचे आ रहा था मेलकिमसन बेहस वहरकत बैठा चूहे को देखता रहा वो बड़े इतमिनान से स्या कुर्सी पर कुदा और लड़के को नहायत खोनी नज़ों से घूनने लगा उसकी आंखों से नफरत की चिंगारिया निकल रही थी मेलकिमसन जपट कर ओपर तले रखी हुई किताबों में से किताब उठाई और चूहे पर खेंच मारी उचल कर एक तरफ हट किया उसने यके बाद दीगरे तीन किताब उसे मारी मगर हर बार चूहा उचल कर इधर उधर चला जाता और वार fix考 देता उससे में मेलकिमसन खड़ा हो गया उसने चौते किताब उठा कर हाथ बलन किया चुहा ये किताब देखते ही दुबग्या और खौफजदा नजरों से किताब की तरफ देखने लगा चुहे की हालत में ये हैरत अंगेज तगयर देखकर मैलकमसन की जुर्यत और बड़ी और उसने पूरी कुछत से किताब चुहे पर देमारी चुहे के मूँ से एक दिल्दोस चीख निकली एक लम्हे के लिए वो तरपा फिर खौफजदा नजरों से मैलकमसन को देखते हुए उचल कर कुरसी की पुष्ट पर चड़ा और वहां से जस्ट करके रसे पलटक गया चुहे के बोच से लैम्प के नीचे दबा हुआ रसा निकल गया और लैम्प लुड़क कर पूशोर आवास के साथ लकड़ी के फर्श पर जा गया उसने लपक के दूसरा लैम्प हाथ में लिया और कुरसी पर चड़कर चुहे को देखने लगा धिवारों पर लटकी हुई बड़ी बड़ी तस्वीरों में से एक के दर्मयान में एक बड़ा सा सुराख था चुहाँ सुराख में से दाखल होकर नज़रों से घाइब यह तस्वीर आतिश दान के ऐन ऊवपर लगी हुई तस्वीरों में से तीसरी थी खूब गौर से देखनी के बावजूद मिलकमसन को पता नचल सका कि ए तस्वीर क्या है तस्वीरों के उपर गड़ की दबेस तहच जड़ी हुई थी मेलकमसन ने सोचा कि सुबह के वक्त इस चुहे के रहने की जगा का मौइना करने की कोशश करना लाजमी है यह बचकर भला जाता कहा है वो वापस मेज की तरफ गया और लैम्प रखकर फर्श पर पड़ी हुई किताबे करके उठाने लगा अंग्रेजी ग्रैमर, जिमेट्री का खुलासा, तारीख इंगलिस्तान और यह चौथी किताब इसकी जिल्द से नामानूस मालूम ही वो एक लम्हे सोचता रहा कि किताब कहां से आई थी जिसे देखकर चुहा एक गम भाग गया फिर दूसरी किताब में मेज पर रखकर उसने महज ताजसूस की खातिर उसकिताब का खुला उसके हाथ कामपने लगे और चेहरे का रंग फिर तो खौफ से जड़ पढ़ गया ये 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 बाइबल ओ, जब मैं घर से चला तो माने दूसरी किताब के साथ इसे भी रख दिया और मैंने, ओ, खुद आया उसने बेचैनी से चारों तरफ कमरे में देखा क्या जब इत्तफाक है उसके कानों में मोटे चुहे की भیانत चीख उबर रही थी किताब मुकदस को इहत्यात से उसने ज़ार पहुंच कर एक तरफ रखा और जहन को तमाम अलाइशों से पाक करके दोबारा मताले की तैयारी करने लगा चोटे चुहों की सरगर्मिया दोबारा शुरू हो गई अब पहली मरतबा मेलकमसन ने महसूस किया चुहों की इन आवाजों से इसके दिल को घबराहट की वज़े तक्वीयत पहुंचती है ऐसा क्यों है? इसका जवाब उसके जहन में नहीं आ सका जब उसने किताब खोली तो हुरूफ उसकी नजरों के सामने से गायब होने लगी और निगाहों के आगे बार बार इसी चीफते हुए चुहे की तस्वीर गर्दिश करने लगी जुनजला कर उसने किताब बंद करके मेज पर पठखी मश्रिक से सुपैदे सहर की आमद आमद हुई वो उठा और बिस्तर पर लेटकर आँखे बंद करनी वो सुकून की नीन सोने की बजाए बहानक खौब देखता रहा और जब दिन चड़े मिसस डैमस्टर ने उसे जंजोड कर बेदार किया तो उसे यूं महसूस हुआ जैसे वो बरसो का मरीज है कई मिनित तक वो बिस्तर पर चित पड़ा रहा उसे अपनी टांगे बेजान मालूम होती थी उसे जो सबसे पहला सवाल किया वो बिचारी बुड़िया को हैरत जदा कर देने के लिए काफी था मिसस डैमस्टर मैं आट सारा दिन बाहर रहूंगा और हां तुम ये करो करो करोंगे से उंची से सीड़ी लाओ और कमरे की दिवारों पर लगी हुई तमाम तस्वीरों पर से गड़ की तहें जाड़ो और हां खास तार पर उस तस्वीर को खूब साफ करना जो आतिश्टान के एन उपर तीसरे नंबर पर है और जिसमें उबड़ा से सुराख भी है मैं इन तस्वीरों को देखना चाहता हूँ नाश्टा करने के बाद उसके जिसम में चुस्ती आई उसने पनी किताबे संभाली अमरकान से बाहर निकल कर तरख्तों के साएं में बैठकर काम करने लगा दोपहर को उसने हस्वे मामूल बाजार जाकर खाना खाया और वापसी में सराई की तरफ हो लिया जब उस सराई की मुक्तसर सी बैठक में दाखिल हुआ तो उसने मिस्स बेठाम को एक शखस के साथ बाते करते पाया आहा तुम आ गए इन से मिलो ये हैं डॉक्टर थारन हिल मेलकमसन ने डॉक्टर थारन हिल से हाथ में लाया और करीब बैठ किया इसको एहसास हुआ कि सराई में डॉक्टर की मुमजूद की कोई खास मानी रखती है इससे पेश था कि डॉक्टर सुबान खोलता मेलकमसन ने कहा डॉक्टर साथ मैं आपके तमाम सवालात का बखुशी जवाब दूँगा मगर शर्च रहे है कि पहले आप मेरे एक सवाल का जवाब दे डॉक्टर की चहरे पर हैरत की अलामात नमुदान ही फिर उसने मुस्कुरा कर कहा तो उच्छे जनाय में जवाब देने से दरेख तो नहीं करूँगा क्या मिस्स विथाम ने आपको इसलिए नहीं बुलवाया कि आप मुझे समझाने और नसीयत करने की कोशिश करे मिस्स विथाम को चहरा एकदम सुर्ख हो गया मंगर उसने कहा नहीं अलबता डॉक्टर थार्ड ने फॉरण देवाब दिया बेशक यहीं बात है मगर मैं नहीं समझ सका कि आप नाराज की हुए मिस्स विथाम को आप से हमदर दी और नहीं चाहती कि आप उसाफ से जदा मकान में तनहा रहें और राट राट भर जागें मैंने सुना है अप चाहे बहुत पीते हैं बहुत नुकसान दे है यह मैं आपको बरादराना दौर पे मशवरा देता हूँ आप उस मकान को छोड़ना नहीं चाहते हैं तो ना छोड़ने राट बराद भर ना जागें और नाई चाहे पीए मैलकेमसिन के लबों पर हलकी सी मुस्कुराह निमदार हुई आपकी इस नवाज़श और मशवरे का बहर शुक्रिया मुझे मिस्स विथाम से कोई शिकायत नहीं और मैं उनके खुलूस का एतराफ करता हूँ बहराल मैं आप से वादा करता हूँ कि चाह चोड़नी की कोशिश करूँगा और रात को एक बज़े तक सो जाया करूँगा अब टेक है अच्छा अब हमें बताईए कि इस वीरान मकान में आप राते किस तरह गुजार रहे हैं मिलकेमसन ने तफसीलन सब दास्तान सुनाई मिस्स विथाम भरबर खौफ से काम ने लगती और जब उसने ये बताया कि बड़े चुए पर किस तरह से उसने बाइबल फेंकर मारी और वो भेयानक चीखे मारता हुआ भागा तो मिस्स विथाम तो खुद एक चीख मारके भी होश हो गई डॉक्टर थान हिल ने उनके चेहरे पर पानी के चींटे दिये तब वो होश में आई डॉक्टर थान हिल का चेहरा बेहत संचीदा था पेशानी पर गहरी लकीरे भी जब मिलकिंसन चुप हुआ तो डॉक्टर ने पूछा चुआ हमेशे अलाइम के गंटियों के रसे के जरीयों पर चुड़ता है जी क्या तो मैं मालूम है वो रसा क्या है नई ये वही रसा है जिससे जजज के हुकम पर जलाद बेगुनाहों को फांसी दिया करते थे मिस्स विथाम की हालत फिर बिगड़ने लगी आखिर मिलकिंसन ने इपनी घड़ी देखी सूरज गुरूब होने में चंद मिनिट बाकी थे वो उठा और जजज हाउस की तरफ चल पड़ा उसके जाती ही मिस्स विथाम डॉक्टर थारन हिल पर बरस पड़ी तुम से किसनी कहा था बेचारी लड़के को डराओ वो तो पहले ही खासा परिशान था तुम नहीं समझी मैं यही तो चाहता हूं कि लड़का उस खौफनाक रसे से हुश या रहे जो कि कितने ही आद्मियों की जाने ले चुका है पहले मेरा इरादा था मैं खुद इस लड़के के साथ उसके कमरे में एक दूराते कयाम करू लेकिन उससे मिलके मुझे लगा है कि वो मुझे अपने साथ ले जाने पे राजी नहीं होगा बहराल वो सेथ मंदर बहादूर है और खतरे का असानी से मकाबला कर सकता है और जो ही ऐसा वक्त आया वो रसा खेंच कर अलाम की घंटियां बजा कर बैंट चर्च के लोगों को खबर साथ कर सकता है आज रात मेरा जागने का इराता है एन मुम्किन है आदी रात को किसी भी लम्हे जाज हाउस की घंटियां पुशोर आवाज के साथ बज़ उठे हाला के वो मुदद से नहीं बची डॉक्टर ने इतना कहा और मिस्स विथाम को खौफ़जदा हालत में छोड़कर बाहर निकल गया मुलकिनसन जब घर पहुंचा तो कमरा साफ सत्रा था आतिशदान में आँच जल रही थी और मेस पर लैंप रॉशन था मिस्स डैंपस्टर के हसन सलीका की दाद देते हुए मुलकिनसन ने खाना खाया और ट्रे उठा कर एक तरफ रखी उसने महसूस किया कि गुजशता रात की निस्पत आज सर्थी कुछ जादा है बाहर हमाएं आज कुछ जादा ही शोर मचा रही है उसने सोचा शायद आज रात किसे वक्त दुफान आएगा कमरे में दाखिल होने के चंद मिन बाद तक चूहों की गड़बर बंद होगी लेकिन जूही चूहों ने अपने दोस्त को पहचाना फिर चेंची करते उचलते फांते इदर इदर फैलने लग गए ख़जाने ऐसा क्यों था कि मिलकमसन जब इन चूहों की आवाजे सुनता था तो उसे लगता था कि ये बड़ा खुशकवार तासुर दे रही है वो समझता कि इस वीरान मकार में तनहा नहीं बलकि उसके बहुत से दोस्त और भी है तब उसे एक खयाल आया कि ये क्या बात है जब वो बड़ा चूहा आता है तो दूसरे चूहे सहम कर तहल से हरकत हो जाते हैं और जब वो चड़ा जाता है तो मेरे साथ फिर दोस्तों की तरह हरकते करने लग चाते हैं लेंड के उपर सबस रंग के शेड ने रोशनी को एक दाइरे में महदूद कर रखा था और उंची छट पर मुकमल तारी की थी आतिशदान में भड़कते हुए शोलों ने मेलकमसन के दिल से सारा डर निकाल दिया उसने इतमिनान से अपना काम शुरू किया और कोशिश की कि वो अपने वादे के मताबिक एक बज़े तक जरूर सो जाए कामिल एक घंटे तक वो पूरी जहनी यक्सोई के साथ लिखता पड़ता रहा फिर उसके ख्यालात मनतश्र होने लगे कमरे का महौल उसे अब बिलकुल अजनबी और बेहर ड्राउनम्स हैसूस हुआ उसने कान लगा कर सुना बाहर घुप अंधेरे में हवा और जोर से चलने लगी थी और फिर जैसे जबर्दस तूफान आया हूँ पूरा मकान बावजूद नहायत मजबूत होने के दर्वाजों और थूई की चिम्नियों में से अजीब अजीब दह्शत अंगेज आवाजे निकल रही थी यहां तक के कमरे की च्छत पर लगी भी बड़ी घंटियां हिलने लगी थी मेलकमसन ने रसे को आहस्ता आहस्ता हवा से हरकत करते देखा रसा फर्श से कईन चूपर उटता और फिर पुर्शोर आवास के साथ लकड़ी के फर्श से टकराता दफ़तन मेलकमसन के कानों में डॉक्टर थान हिल के अलफाज गुंजे यह वही रसा है जिससे जजज के हुकम पर जलाद बेगुना हों को फांसी दिया करता था वो आदिश्टान के करीब किया और रसा को हाथ में लेकर गौर से देखने लगा फिर उसके निगाहों के सामने उन बेगुना लोगों की फर्जी तस्वीरें गर्दिश करने लगी जो जालिम जजज के हुकम से फांसी पर लटकाए गए ख़दा जाने वो कौन लोग थे रसा उसके हाथ में मसलसल हरकत कर रहा था अचानक उसके जिसमें संसनी पहली उसने महसूस किया कि रसे में थर्थराहट है शायद कोई शेयर रसे पर हरकत कर रही थी उसने फॉरा निगाव उठाई और देखा कि वही बड़ा चुहा अपनी खश्मगी नज़रों से माकंसन को घूरता हुआ नीचे आ रहा है बाकंसन ने रसा चोड़ा और कोई शेयर उठाने के लिए पीछे पलटा मगर फॉरान ही बढ़ा चुहा वापस हुआ रस्ते पर भागता हुआ च्छत में जाकर गायब हो गया तालिबिम का दमाग अपतेजी से काम कर रहा था उच चन मिनिट तक सोचता रहा कि आखर ये क्या इसरार है फिर उसे याद आया कि कमरे में लगी हुई तस्वीर ने देखने और चुहे के रहने की जगा का सुराख लगाने का इरादा तो अभी तशना ये तक्मील है सरा देखो तो सही इन में रास क्या है उसने बगाए शेट का दूसरा लेम्प रोशन किया और उसे हाथ से उंचा करके आतिशतान के दाएं जाने दिवार पर लगी हुई तस्वीरों में से तीसरी तस्वीर को देखने लगा जहां एक रात पहले मोटा चूहा तस्वीर के सुराख में दाखल होकर गायब हुआ था तस्वीर पर पहली नज़र बढ़ते ही तो देह्शत जदा होकर इस तरह पीछे हटा कि लैम्प हाथ से गिरते गिरते बचा उसके चेहरे पर मौत किसी जर्दी चागे और टांगे कांपने लगी पसीने के मोटे मोटे कत्रे पेशानी पे आ गए तस्वीर देखकर इतनी हैवद नाजवान तालिब इन पतारी हुई कि वो बेद मजनू की तरह कांपने लगा चंद सेकेंड तक उसकी यही हालत रही मगर फिर उसने अपने आपको संभाला और लैम्प उंचा करके तस्वीर को दुबारा गौर से देखने लगा ये एक जज़ की तस्वीर थी जो सुख रंग का लंबा चुगा पहने और सिया बालों की टोपी उड़े हुए था उसके तुंद चेहरे पे नहायत सफाकाना और संग्दिलाना आसार थे भेंचे हुए हूंटों से नफस परस्ती और सियाहकारियों का इज़ार हता था उसकी नाक चील की चोंच की तरह मुड़ी हुई और सुख थी और चेहरे का रंग हल्दी की मानें जड़ इस मनहूस और मकरूँ चेहरे पे दो चमकदार सुख रंग की आंखे थी जिन से बला की अयारी और बेरहमी टपकती थी जो ही मलकमसन ने जजच के आंखों को गोर से देखा मान उसका जिसम सर्ट बढ़ गया उसने साफ पहचान लिया कि इन आंखों और बड़े चुहे की आंखों में जर्रा बराबर फर्क नहीं दूसरे ही लम्हे उसकी नज़रे उसी बड़े चुहे पर पढ़ी जो तस्वीर के दर्मियानी सुराख में से सर निकाले अपनी सुर्ख आंकों से मलकमसन को गूर रहा था उसका हाथ इस बुरी तरह कामपा के लैंप हाथ से छुटकर धमाके से फर्ष पर किरा उसने महसूस किया कि कमरे के चुहों की आवाजें यकलख थम गई हैं इसे छपट कर लैंप उठाया बती रोशन की और फिर तस्वीर का मौइना करने लगा तस्वीर में जजज अपना अदालती लबास पहने एक सियाह रंग की उंची कुरसी पर बैठा था उसके दाएं जानी पत्थर का बना हुए एक बड़ा आतिश दान और इसी गोशे में चछट से फर्ष तक एक मोटा रसा लटक रहा था तस्वीर में रसे का सिरा लकडी के फर्ष को छूता हुआ दिखाया गया मिलकिंसन के इस तराब और देहशत की इंतिहा न रही जब उसे ख्याल आया कि इसी कमरे का मनजर है जिसमें वो इस वक्त खड़ा है उसने खौफ से मखलूब होकर चोड नजरों से चारों तरफ कमरे में देखा जैसे उसे किसी खास शेय को अपनी पुश्ट पर पाने की तवक्क हो तब उसकी निगाह आतिशतान के दाएं तरफ गई और एक भयानक चीख के साथ लैम दोबार उसके हाथ से छूट गया उसने देखा कि उसी सिया कुरसी पर जिसके साथ रसा लटक रहा था वोही बड़ा चूहा शोला बार नजरों से मेलकिमसन को घूर रहा है बाहर तूफान की शिदत और शोर में इजाफा होने के बावजूद कमरे में मौत किसी खामोशी थी लैम गिरते ही मेलकिमसन जैसे होश में आ गया खुशकिसमती से लैम टोहे का था वरना तेल बह जाता लेकिन अब उससे दोबारा रोशन करने की हिम्बत उसमेना थी उसके आसाब सुन हो गए थे उसने हाथ से अपनी पसीना आलूद पेशानी को साफ किया और बरबढ़ाने लगा अगर मैं इसी तरह भगल बना रहा तो काम नहीं चलेगा अब ये किस्ता खतम होना चाहिए मैंने डॉक्टर से वादा किया था कि चाए नहीं पियूँगा इसमें सच कहा था कि चाहे ने मेरे आसाब को कमजोर कर दिया है नहीं पहले इसके हसास क्यों ना किया खर अब आइंदा बेखूफ नहीं बनूँगा सब शेट का लैम बदस्तूर रोशन था मैलकमसन ने अफने सूट के इसमें सब बरांडी की बोतल निकाल कर चंगून पिये और कुर्सी पर बैट कर किताब देखने लगा इसी दुरान बड़ा चुहा दुबारा गायब हो चुका था एक गिंटे बाद उसने चौंक कर सर उठाया मकान के चिमनियों में तेज हवा जब दाखिल होती तो अजीब किसम की भैनक चीखें सुनाई देती आतिश्टान की आग बहुत धीमी पड़ गई और उसमें हलका सा गहरा सुर्ख शोला चमकने लगा मेलकमसन पूरी तवज्ज़ से ये आवाजे सुन रहा था और फिर उसने एक बहुत हलकी सी आवाज कमरे में सुनी जैसे किसी चुहे ने कोई चीज कुतरी हो आवाज कमरे के उस कोशे से आ रही थी जिधर मोटा रसा लटक रहा था उसने ख्याल किया शायद ये रस्टे के फर्श पर लगने की आवाज है जो के हवा से बार बार उपर नीचे हिल रहा है वसी कमरे में फैली हुई मधन सब्स रोशनी में उसने निगा उठा कर देखा तो रसे पे बड़ा चूहा नजर आया जो रसे को बीच में से कुत रहा था रसा तकरीवन कट गया था और दूसरे लम्हे आधा कटा हुआ रसा लकड़ी के फर्श पर जोर से गिरा एक लम्हे के लिए बड़ा चूहा बकिया लटके हुए रसे के सिरे पर जूलता रहा मलकमसन के जिसम में देहशत और इस्तराब की एक नई लहर दाखिल हुई उससे सोचा मदद के लिए बाहर से किसी को बुलाना भी अपने बस में नहीं ये रास्ता तो बंद हुआ मगर फॉरन ही नाकाबल बर्दाश तैश के आलम में उचल कर अपनी जगा से उठा और जो किताब पढ़ रहा था वो चूहे पे खेंच मारी निशाना सही था मगर इससे पहले कि किताब चूहे को लगती चूहा लकड़ी के फरश पर कूट कर एक तरफ दोड़ा मेलकमसन उसके पीछे लबका मगर चूहा कमरे के किसी तारी कोशे में गुम हो गया मेलकमसन अब इस उचल फान से आजज़ आ गया था उसने दिल में मुस्मम इरादा किया कि कल खुछ सारा दिन जाया करना पड़े इस मन्हूस चूए को जरूर हलाग करूँगा उसने लैंपर से शेर उतारा रोशनी च्छत तक पहुंचने लगी और दिवारों पर लगी हुई तस्वीरे दिखाई देने लगी मेलकमसन जिस चका खड़ा था उसके एन सामने आतिशतान की दाई जाने दिवार पर वही तस्वीर लटकी हुई थी जिस पर जजज को कुर्सी पर बैठे दिखाया गया था उसकी नज़र यक उस तस्वीर पर पड़ी तो वह चीख मारते मारते रह गया तस्वीर के एन दर्मियान जहां पहले बहुत बड़ा सुराख था अब नए चमकदार कपड़े का पैवन लगा दिखाई दिया तस्वीर का पसमंजर वही था जब वह पहले देख चुका था मगर अब इसमें से जज गायब था दहशत की एक सर्ड लहर उसके जिसम में दोड रही थी और दिल बुरी तरह धड़क रहा था इसनिया इस्ता इस्ता गर्दन घुमा कर सिया कुरसी की तरफ देखा और फिर उसे यूं महसूस हुआ जैसे इसके हाथ पैरों की जान निकल रही इसका दमाग चक्राने लगा सिर्फ देखने और सुनने की हिस बाकी थी सियाह रंग की हैवतनाग कुरसी पर जज अपना सुर्ख चुगा पहने सियाह बालों की टोपी ओड़े बैठा अपनी शोला बारांगों से मिलकमसन को घूर रहा था उसके सफाक और भेयनक चेहरे पर फत्थ का अक्स नुमाया था और भिंचे हुए हूंट इस तहजाईया अंदास में खुले थे उसने यका यक अपना हाथ उंचा किया और सरसे सयाह टोपी उतारी मिलकमसन उसको हिलते देखके पत्थर का बुत बना उसकी तरफ तक ता रहा उसके जिसम का सारा खून जैसे दिल में से मटाया और कानों में सीटियां बज रही थी बाहिर तूफान पूरी शिद्द सजारी था दर्वाजे और खिर्कियां इस तरह काम रहे थे जैसे जबला सलजल आ रहा हो दफ़तन बैंट चर्च मार्किट के टावर ने भयानक आवाज में बारा बजाए मिल्किंसन को यू महसूस हुआ जैसे एक ना खतम होने वाला वक्त शुरू हुआ है और वो सदियों से इसी तरह बहुसर हरकत खड़ा है उसकी आंके देशत के मारे पहली हुई थी बारा के कलाक की आखरी जर्ब के साथ ही जज के बेरहम चहरे पर फातिहाना मुस्कुराहत का हलकोरा नमुदार हुआ उसने बालों की सिया टोपिया हिस्ता से इतने सर पे रखी तर वो नहायत वकार से उठा और फर्श पर पड़ा हुआ रसे का टुकड़ा उठाया चरनमे तक और उसे पर यूँ हाथ फिरता रहा जैसे सकाम में उसे लुटफा रहा है तो उसने सिरे की तरफ गिरा लगाई और फंदा कसने लगा फंदे का अच्छी तरहां इंतिहान कर चुकने के बाद उसने फंदा एक हाथ में पकड़ा मिलकमसन के मुखालिफ सिम्त में जिधर कमरे का दर्वाजा था उस तरफ बढ़ा जैज की आंखे मुसलसल मिलकमसन के चेहरे पर गड़ी हुई थी मिलकमसन को एहसास हुआ कि जैज अब उसके और दर्वाजे के दर्मयान हाइल है बाहे निकलने का ये रास्ता भी बंद हुआ उसने दमाग पर जोड़ दे कर सोचनी की कोशिश की कि उससे बचने के लिए उससे क्या करना चाहिए मगर उसका जहन माऊफ था जैज की आंखों में कोई ऐसी जबर्दस कुवत थी जो उसने मेलकमसन को उसी की दर्व देखने पर मजबूर कर रखा था फिर जज आहिस्ता आहिस्ता उसकी जाने बढ़ा वो मेलकमसन से दो गज के फासले पर आकर रुका और अपना दाया हाथ उठाकर रसे का फंदा लड़के की गर्दन पर फिंका बदनसीब नौचवान पूरी कुवत इरादी सर्फ करके उसने पनी गर्दन को एक तरफ जुमबिश दी और रसे का फंदा उसकी गर्दन को छूता हुआ लकडी के फरश पर गिरा उसने दुबारा फंदा खेंचा और फिर उससे हाथ में लेकर मलकिमसन की गर्दन में डालने की कोशश की उसने फिर गर्दन एक तरफ हटाए फंदा फिर फरश पर गिरा जच पलक जपके बगएर लड़के पर नजरे जमाएक खड़ा था उसने बार बार उसकी गर्दन में फंदा डाला मगर कामयाब न हुआ वो इस नाकामी पर गतन परेशान नहीं था बलकि उसके लबों पर शैतानी मुस्कुराहर थी जैसे बिल्ली चूहे को हड़प करने से पहले उसके साथ खेलती है आखरे कार इंतहाई मायूसी के आलम में जबके ये पुरसरार और भेयानक ड्रामा अपने नुक्ता रूच पर पहुँच गया मलकिमसन ने गर्दन गुमा कर कमरे में नजर दोड़ाई लैम्प उसी तरह रोशन था कमरे में खासी रोशनी थी आटिश्टान की आख सर्ट पढ़ चुकी थी दिवारों और कोनों में ऐसे बेशुमा चुहे दिखाये दिये चुबे हिसा हरकत अपने बिलों से सर निकाली अजीब मनसर देख रहे थे उनकी आँखों में बेबसी के साथ साथ खौफ था मेलकमसन ने उचुहों को देखकर अपने दिल में कुछ इत्मिनान महसूस किया फिर उसकी नजर अलार्म की घंटियों के लटके हुए निस्फ रसे पर पड़ी उसने देखा उसके एक सिरे से लेकर छट के आखरी सिरे तक जहाँ एक छोटे से सुराख से रसा नीचे आता था बेशुमार चुहे चिम्टें हुए थे और अभी उनकी आमद जारी थी यहां तक कि उनके वजन से छट में लगी हुई बड़ी घंटियां हिलने लगी रसा हिला और घंटियों में से आवाज निकली लेकिन यह आवाज बहुत हलकी थी मगर मिलकिंसन ने फॉरण महसूस किया कि छोटे चुहे बराबर कोशिश करें हैं कि रसा तेजी से हरकत करें और घंटियां जोड़ से बजए इस हलकी सी आवाज पर जजज ने फॉरण निगाह उठाकर अलार्म के रसे की तरफ देखा उसका चेहरा वस्तर से स्याह पड़ गया उसकी आँखे दहकते हुए कोईलों की मानन सुर्ख हुए और उसने जोड़ से अपना पाउं लकड़ी के फर्श पर मारा लेकिंसन को यूँ मैसूस हो जैसे सारा मकान लरजने लगा है रसे पर लटकते हुए चूहे बराबर अपनी कारवाई में मसरूफ रहे शायद वो जजज का देहान हटाने के कोशिश में हो थे और चाहते थे कि किसी तरह ये वक्त गुजर जाए किसी तरह ये घंटिया जोर जोर से बज़ने लग जाए और मदद के लिए लोग आ जाएं जज ने दोबारा फंदा हाथ में लिया इस मरतबा मेलकिंसन की गर्दन में फैंकने की बजाए वो दो कदम इसके जाने पढ़ा मेलकिंसन को यू महसूस हुआ जैसे जान उसके जिसम के हरोएं से निकल रही है वो एक बेजान लाश की मानन अपनी जड़ा ख़ड़ा रहा जज की बर्फ की मानन सर्द उंगलियां उसकी गर्दन को छूने लगी और फिर रसे का फंदा उसके गले में पढ़ गया जज ने पूरी कुवत से रसा उसकी गर्दन में कस दिया लड़का जुमबिश किये बगार खड़ा रहा चुहे रसे पर तेज तेज हरकत करने लग गए उसने कई बार अपना हाथ लाने की कोशिश की लेकिन उसके हाथ में जैसे जान ही न थी जज ने सहत मंदर कवी मेलकमसन को दोनों बाजों से पकड़ कर एक खिलाने की मानने अपने हाथों पर उठाया और सिया कुर्सी के निशिस्ट पर ले जाकर खड़ा कर दिया उसने अपनी नजरे मुसल सल मेलकमसन की नजरों के साथ रखी भी थी उसने पना दाया हाथ उठा कर अलार्म घंटियों के लटकते हुए रस्से का सिरा पकड़ा जू ही उसने रस्से को छुआ उस पर चिम्टे हुए लातादा चूहे खौफनाक आवाजे हलक से निकालते हुए छट के सुराख की तरफ भागे रानन फानन गायब हो गए जज ने मैलकमसन की करदन में पड़े हुए फंदे का एक सिरा लटकते हुए रस्से से साथ कस कर बान दिया और फिर फिर कुर्सी उसके पैरो तले से खेंच ली आधी रात के सनाटे में इस तुफानी रात को बैन चेर्च के जज हाउस की घंटिया पुशोर आवाज में बज़ने लगी लोग देशे ददा होकर अपने इपने घरों से निकल कर जज हाउस की जाने भागे चन्द मिन्ट में सैंकड़ो आदमियों का मजमा इस परस्रार मकान के सामने जगमा हो गया जो हर तरफ से तारीकी में डूबा हुआ था और इसके अंदर से घंटियां बजने के मसलसल आवाज आ रही थी लोगों ने दर्वाजा पीटना शुरू कर दिया अंदर से कोई जवाब ना आया फिर उन्हें दर्वाजा तोड़ डाला डॉक्टर थारन हिल पहला शक्त था जोस कमरे में दाखिल हुआ कमरे के दरमयान में रखी हुई मेस पर बगया शेट का लैम प्रोशन था आतिष्टान में आग बुच चुकी थी अलाम घंटी के रसे के सिरे पर नाजवान तालिबिन की लाश लटक रही थी और आतिष्टान के उपर लगी हुई बड़ी तस्वीर में जज हस्पे मामूल अपनी कुर्सी पर बैठा सफ़ाकाना अंदाज में मुस्कुरा रहा था कभी महक की तरह हम गुलों से उड़ते हैं कभी धुएं की तरह परवतों से उड़ते हैं ये पेचियां हमें उड़ने से खाक रोकेंगी कि हम परों से नहीं हुसलों से उड़ते हैं जी हाँ दोस्तों आप भी जुड़ जाएए हमारे साथ अपने खौबों की उड़ान लिए अपनी कलपनाओं की उड़ान लिए अपनी खाहिशात की उड़ान लिए लॉगाउन कीजिए www.radio.com और चलिए हमारे साथ एक कवीन खत्म होने वाले सफ़र पर जिसका नाम है रेडियो उडाउ आओ आओ चलें ले चलें आपको Entertainment Information Based Program की ओर जिसका नाम है सतरंगी सफर जिसे सुन पाएंगे आप हर बुद्वार शाम आठ से नौ पुनह प्रसारण हर प्रहस्पतिवार दोपहर तीन से चार ओनली ओन रेडियो उडान आप सुन रहे हैं रेडियो उडाउ अफ्लाइट अव लाइफ वर्ल्स नमबर वन इंटरनेट रेडियो स्टेशन अविट्स ओन खाइन सुनते रहे हैं और इंजॉई कीजिए रेडियो उडाउ किसके गर्व में मिला 34 इयर्स का स्टोन बेवी कौन से गाउं में करवाई जाती है कुटों से बच्चों की शादी किस मुवी को लेकर चल रही है कॉंट्रवर्सी बॉलिवुड की कौन सी पस्ट्रेल जिने की शादी और किसका हुआ ब्रेक अप पिछले हफते की मुवी का क्या रहा बॉक्स ओफिस रिव्यू और क्या आप देख सकते हैं आने वाली फिल्म कुछ ऐसी ही मौज और मस्ती के साथ हम लेकर आते हैं हर शरीवार आर से नो बॉलिवूर गप्षप तो फ्रेंज चुन इन तरे डे ओडान और एंजोए दा वीकेंद है युण दू यू थाओग है लुवरत देख्यों तरेख्यों व इस वाओव धिख प्रॉट ट्यूप्यूट झा इट को एंजोग इन का इन्स्पिरश्यों पूड़िश्व झान इन्स्पिर्श्पिश्ट ने स्थिर्श्ट So let us meet in a world of positivity in the show Inspirational Wings Season 2. Every Tuesday 9-10pm and repeat. Every Wednesday 4-5pm with Arja Divya Sharma only on Radio Udaan, Our Flight of Life. For more information visit our website www.radioudaan.com एहसास इश्क और मुहब्बत की मुलायम जज़्बे का याद वो है ही नहीं आए तो तन्हा ही नहीं तेरी आदा आए तो मेरे में एकला एहसास मा के ममता भरे आचल का वक्तसर होते हुए भी जिन्दगी बढ़ जाएगी मा की आँखें चूल लीजे रोशनी बढ़ जाएगी और एहसास देश प्रेम की भावनाव से उदपलोट जज़बे का अरे हिंदुस्तानी बलीदानों का बखान करने में यारों अच्छे अच्छों का पसीना छोटे जाता है इन ही एहसासों के तमाम पहलों को लेकर हमने एहसास दुनिया का इंतिदाम किया है आपके लिए हर बुदवार रात में नौ से दस और हर गुरुवार यानि हर थस्टे तो पहल चार से पांच सिर्फ और सिर्फ रेडियो उडान पार इंडिया आये इंडिया, वी विल सिन्ञ ये आवाज है हमारे मेंबर्स के दौरा भेजे जाने वाले इंच आने कम्मुनिकेशन लिकी यह आवाज है हमारे ग्रुप के द्वारा ओर्णाइज जाने वाली कन्वेंशन और वर्क्शॉप में पार्टिसिपेट करने वाले लोगों गी और इन सथ का नाम है Say Everything Say Everything is a group of integration Say Everything यानि एक आवाज विचार और अभी देक Say Everything is a group of free expression Say Everything is an international mailing list to learn and share where the subscribers can discuss every topic of common interest via email exchange from around the world For more information and to subscribe our mailing list please log on to www.sayeverything.org Say Everything is India's number one international mailing list Come and join us today You are listening to Radio Kudan Radio Kudan Radio Kudan A flight of life For more information log on to www.radioudan.com Happy listening उम्मीद करती हो दोस्कों आपको ये कहानी पसंद आई होगी कथा लोग शोस्कों संबंदित आप हमें अपने विचार अपनी राये हम तक जरूर पहुचाईएगा आप हमें स्काइप पर चैट करके बता सकते हैं हमारी स्काइप आईडी है Radio RAN आप मुझे इजाज़त कीजिए मिलती हूँ अगले मंगलवार इकी समय पर तब तक के लिए खुश रहे इंजोई कीजिए और सुनते रहे रेडियो डान अफ्लाइट ओफ लाइफ नमस्काव कहानी वेद पुराणों की मनुरंजग कहानिया जीवन को राह दिखलाने वाली कहानिया धार्मेट, सांस्कृतिक, सामाजिक और राजन्यतिक हर पक्ष को छूती हैं कहानिया तो इनी कहानियों को मैं सुनाने आ रही हूँ यानि आजे गीता सुमन शो कथा लोप में हर मंगलवार शाम साथ से आज और हर बुद्वार दो पहर दो से तीन तो सुनना मत भूलिएगा सिर्फ और सिर्फ रेडियो उडान पर दो अन्धों की कथा सुनो इस पर इनका ग्यान सुना